है, Sanskrit में अयोगवाह की संख्या कितनी है? आज हम कुछ नहीं पढ़ाएंगे, आज सिर्फ और सिर्फ आपसे पूछेंगे और अपना आंसर देंगे। लिखा है Sanskrit में अयोगवाह की संख्या कितनी है। साथियों जैसे ही हमारा प्रश्न आ गया Sanskrit में अयोग की अयोगवाह की संख्या, हमने क्या कर दिया? चार कर दिया। कौन कौन से? देखिए दो होते हैं, एक तो हमारा होता है पूर्ण विसर्ग। क्या होता है? पूर्ण विसर्ग होते हैं, और साथियों दूसरे होते हैं हमारे अर्ध विसर्ग। क्या होते हैं? अर्ध विसर्ग होते हैं। पूर्ण विसर्ग में क्या आता है? अनुस्वार आता है, अनुस्वार आता है, और क्या आता है? विसर्ग आता है। ठीक है, जबकि अर्ध विसर्ग की अगर हम बात करें तो क्या आता है? जिह्वामूली आता है, और साथियों क्या आता है आपका? उप, उप, उपधमानी आता है। क्या आता है? उपधमानी आता है। तो अनुस्वार क्या आता है? अंग आता है, विसर्ग आता है अहा। ठीक है, जिह्वामूली आता है का और खा। ठीक है, उपधमानी आते हैं पा और फा। देखिए इसकी आधी मात्रा, इसकी आधी मात्रा एक हो गई, इसकी आधी मात्रा, इसकी आधी मात्रा एक हो गई, इसकी एक मात्रा, इसकी एक मात्रा, कितने हो गए? चार हो गए। कितने हो गए? चार हो गए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न कहता है को ध्वनि अघोष महाप्राण अस्ति। को, को मतलब कौन सी, को मतलब कौन सी, ध्वनि मतलब ध्वनि, अघोष महाप्राण अस्ति। ध्यान से देखिएगा, जैसे ही साथियों आया अघोष, ठीक है। अब देखिए महाप्राण की अगर हम बात करें तो हम सभी ने पढ़ा है हिंदी में, हम नहीं कहते हैं, हम नहीं कहते आप Sanskrit रटिए, बिल्कुल मत रटिए, जैसे बताएं जो टिप्स दें बस वही आप याद रखिएगा। महाप्राण की बात करें तो दूसरा, चौथा और सा खा शा हा होता है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा ध्यान से, जो चाचा जा है, जा तीसरा, छा दूसरा, घा चौथा, टा ठा डा ये तीसरा हो जाए, डा ढा ये चौथा हो जाएगा। यानी साथियों ये निकल गया, लेकिन मुसीबत तो हमारे सामने वही खड़ी है। अब दूसरी चीज हमने आपको क्या बताई थी, अघोष में हमने आपको बताया था अस बी खर, बताया था कि नहीं? यानी आ मतलब अघोष, श्वा मतलब श्वास, वी मतलब विवार और खर है प्रत्याहार। खर प्रत्याहार में प्रत्येक वर्ग का दूसरा वर्ण होगा, पहला वर्ण होगा शा खा शा होगा। अब देखिए दूसरा वर्ण कौन सा अच्छा है, लग गया ना टिक, लग गया ना टिक।
चलिए, और आपको लास्ट में बताना है, आज कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में कमेंटों की भरमार होनी चाहिए। प्रश्न आपको बताने होंगे कि आज के प्रश्न आपको कैसे लगे, ईमानदारी से बताना, कोई मक्खन पॉलिश की बात नहीं। अगर नहीं अच्छे लगे आप इत्मीनान से कह देना कि आज के प्रश्न हमको नहीं बढ़िया लगे, ठीक है, क्योंकि आज से आपको बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला मिलने वाली है, है ना। यहाँ पर देखिएगा लिखा है, नया प्रश्न है, सर्वनाम स्थान संज्ञक सूत्र के, यानी सर्वनाम, सर्वनाम स्थान संज्ञक, सर्वनाम स्थान संज्ञा का सूत्र क्या होता है? पहला लिखा है सर्वादीनी सर्वनामानि, दूसरा है सर्वानाम स्थाने चा संबुद्धि, तीसरा है सुड़न सुड़ नपुंसकलिंग यानी हमेशा नपुंसकलिंग में रहता है, स्वादि स्व सर्वनाम स्थाने। साथियों क्या होता है? सर्वातीन यानी सभी सर्वनाम यानी जितने भी सभी के नाम हैं वो क्या होते हैं? सर्वनाम होते हैं, और यही इसका सूत्र होता है, यही इसका सूत्र होता है सर्वादीनी सर्वनामानि, सर्वादीनी सर्वनामानि। पहला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, पहला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर पूछा जाए किसका सूत्र है तो आप क्या कहोगे? सर्वनाम संज्ञा का। किसका? सर्वनाम संज्ञा का सूत्र है। अगला प्रश्न कहता है सर्वनाम स्थान संज्ञा कस्य भवति, सर्वनाम स्थान संज्ञा कस्य क्या होती है, क्या होती है? अब देखिएगा सी प्रत्यय होता है, सर्वनाम शब्द होते हैं, सी प्रत्यय से होते हैं या सर्व शब्द से होते हैं, सभी शब्द होते हैं। तो आप क्या कहोगे? सर्वनाम स्थान किसमें होता है साथियों? सर्वनाम शब्द से होते हैं। क्या होते हैं? सर्वनाम शब्द से होते हैं। अगर ऑप्शन में ये ऑप्शन नहीं है तो आप क्या कहोगे? सर्व शब्द यानी सभी शब्द होते हैं। क्या कहोगे? सभी शब्द होते, सर्वनाम शब्द से, ठीक है। अगला प्रश्न कहता है घी संज्ञा केन सूत्रेण भवति। घी संज्ञा पूछ रहा है, क्या कह रहा है? घी संज्ञा। अब एक बात याद रखिएगा, एक हमारी किसी आ, साथी ने कहा था कि मैम घी संज्ञा नहीं समझ आता है, है ना। तो देखिए घी में आप याद रखिएगा एक ई की याद रखिएगा, क्या याद रखिएगा? घी में ई आता ना, तो इकारांत शब्द जो होते हैं, इकारांत शब्द जो स्त्रीलिंग होते हैं उनमें साथियों क्या होता है? आपकी घी संज्ञा होती है। क्या होती है? घी संज्ञा होती है। लेकिन लेकिन सखी, सखी की आप बात करें तो इसमें भी इकारांत होगा, इसमें भी इकारांत होता है, लेकिन याद रखिएगा इसमें घी संज्ञा नहीं होती है। कहा गया है क्योंकि इसका सूत्र कहता है शेष्यो शेषो घ्या, सखी। ध्यान से देखिएगा, घ्या का मतलब क्या है? ये जो या है ना, इसका मतलब है ई प्लस आ। क्या मतलब है? ई प्लस आ। तो ये जो घा है ना, घा पे ई की मात्रा लग जाएगी तो क्या हो जाएगा? घी हो जाएगा। सखी के आगे आ जुड़ गया तो असखी होता है, यानी सखी नहीं होगा। बाकी सभी जो इकारांत होंगे उनमें साथियों क्या हो जाएगा? घी संज्ञा हो जाएगी, है ना। घी संज्ञा सभी में होगी, सखी को छोड़कर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी विकल्प हो जाएगा। संहिता, जो संहिता संज्ञा होती है उसमें साथियों संधि के नियम लगते हैं, ठीक है। अचो अंत्यादि टी, टी, टी बात की बात करें तो टी कहाँ होता है? अंतिम अच की टी संज्ञा होती है, अंतिम अच की टी संज्ञा होती है। यहाँ पर कहता है यू स्त्राख्यो नदी, इसमें नदी संज्ञा हो जाएगी, ठीक है, इसमें नदी संज्ञा हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है एते वर्णा, एक सेकेंड, क्या कहता है? कहता है एते, एते बच्चा अलग है, ठीक है, एते अलग है, वर्णास तालु स्थानीय संति। आधे तो इससे परेशान हो गए होंगे। देखिए हम इसको तोड़े, एते वर्णा, एते वर्णा मतलब इन वर्णों में, ठीक है, वर्णा, वर्णास, वर्णा मतलब वर्ण, तालु स्थानीय संति, इन वर्णों में तालु का स्थान कौन सा है? तो देखिएगा कु, चू, टू, तू, पु, ठीक है, के, टी, एम, डी, ओ। अभी तक हमने आपको सीधे सीधे सरल सरल प्रश्नों को पढ़ाया, ठीक है, विधिवत आपको समझाया, आप चीजों को समझ गए। अगर हम पहले से ही इस तरह की Sanskrit कठिन लेके आते तो भाई आप डर जाते, आप Sanskrit की क्लास छोड़ देते। तो पहले हमने क्या किया, आपको चीजों को समझाया हिंदी में, अब हम उसको कन्वर्ट कराएंगे आपको Sanskrit में, ठीक है। बस डरिए नहीं, साथ दीजिए, साथ दीजिए। आप और हम एक कसम खा लें कि जब तक समझ नहीं आएगा तब तक क्लास नहीं छोड़ेंगे। और आपको जो भी अगर कोई भी डाउट है, कुछ चीज समझ नहीं आती है, तो आप अपना कमेंट, कमेंट बॉक्स में छोड़ेंगे, छोड़िएगा, ना कि जो आप चैट में लगे रहते हो ना, चैट के हम आपकी चैट नहीं देख पाते हैं। आप इतना फास्ट करते हो, आंसर भी देते हो, सब कुछ कहते हो, यहाँ पर हम आपकी कोई आपकी अगर समस्या भी है तो बच्चा नहीं सुन पाते हैं और आप हमसे नाराज हो जाते हो। अगर आप नाराज होते तो आप नाराज हो जाइए, यहाँ पर जो चीज हम नहीं देख पाते हैं उसका आंसर नहीं दे पाते हैं। तो अगर आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य छोड़िएगा। चलिए यहाँ पर देखिए, अब जैसे ही हमने इतनी बात आपको बता दी, अब आपने क्या देखा, आपने देखा का, का वर्ग कहाँ है, ये मिल गया, यानी इसका तो क्या हो जाएगा, कंठ हो जाएगा। नहीं तो देखिएगा आ, ई, री, ला, उ, ठीक है। दूसरा हमने क्या बताया था कि यहाँ पर हमें क्या करना है, या या यहाँ से छोड़ दीजिए, इसको ले लीजिए, या, रा, ला, वा, ठीक है। हा को यहाँ लिख दीजिए, शा, खा, शा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर विसर्ग लगा दीजिए। देखिए, आ कु हा कंठा, ई चु य शानाम तालु, री टू र खाणाम मूर्धा, ल तुल सानाम दंता, उपदमानी ओष्ठा। वा का क्या होता है, वकारस्य होता है, दंतोष्ठ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कंठ हो जाएगा। ये देखिए ई ए री रा, ये तो होगा ही नहीं एक साथ। ई चु य शानाम, यानी इसका क्या हो जाएगा, तालु हो जाएगा। रिटुर खाणाम का क्या हो जाएगा, मूर्धा हो जाएगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है तालु का उच्चारण स्थान क्या होगा, तो साथियों राइट विकल्प चला जाएगा सी। क्या चला जाएगा, सी चला जाएगा। क्या चला जाएगा, सी चला जाएगा। क्लियर, सी चला जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है मूर्धन्यो भवति, मूर्धन्य होता है। जल्दी से बताइए, मूर्धन्य होता है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, मूर्धन्य किसमें होगा, पहला है पा, डा, ला और सा, ला और सा। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, अभी हमने आपको क्या बताया था, हमने आपको बताया का, चा, टा, ता, पा, के टी एम डी ओ। पूछा क्या है, मूर्धन्य पूछा गया है ना, तो टा का क्या हो जाएगा, टा, ठा, डा, ढा, अण, यहाँ तक हो जाएगा ना। तो राइट विकल्प क्या रहेगा, बी रहेगा। पा का क्या होता है, पा का साथियों होता है ओष्ठ। ला का क्या होता है, ला का रहता है लतुल सानाम दंता, दंत रहता है, और सा का भी आपका दंत रहता है, ठीक है। आगे देखिएगा, अगला कहता है चावर्ण कुत्र अंतर भवति, चावर्ण कुत्र अंतर भवति। ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, चावर्ण कुत्र कहाँ, अंतर, अंतर मतलब अंदर, भवति मतलब होता है। चावर्ण कहाँ स्थित होता है, कहाँ निहित होता है, कहाँ स्थित होता है, तो देखिएगा अनुनासिक में सिर्फ आपका आता है अंग, ठीक है। स्पर्श में आता है का से मा तक, स्वर में आपके आते हैं स्वर, और संघर्ष को गोली मारो, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या जाएगा, बी विकल्प चला जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न कहता है एकाल प्रत्ययस्य का संज्ञा। एकाल प्रत्यय, एकाल प्रत्यय मतलब एकल वर्ण की प्रत्यय की, वर्ण के प्रत्यय की कौन सी संज्ञा होती है, कौन सी संज्ञा होती है? एकल वर्णों के प्रयत्नों की कौन सी संज्ञा होती है? तो साथियों यहाँ पर एक वर्ण नहीं होगा, क्योंकि एकल वर्ण, एकल वर्ण में अगर कुछ प्रत्यय जोड़े जाते हैं तो नवीन शब्द बना लेंगे, क्योंकि कोई वर्ण है उसमें हमने क्या जोड़ा, उसके पीछे कुछ प्रत्यय जोड़ दिया तो हमारा एक शब्द बन जाएगा और उसको हम क्या कहते हैं, अप्रक्तम कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रक्तम कहेंगे। अब वो सिंगल नहीं बचेगा, क्या हो जाएगा, एक शब्द हो जाएगा। इसको ऐसे ही याद कर लीजिएगा। तो नदी संज्ञा नहीं होगी, समाहारा भी नहीं होगा, एक वर्णा भी नहीं होगा। वर्ण तो एकल था लेकिन प्रत्यय को जोड़ दिया तो साथियों क्या बन गया, अप्रक्तम बन गया, यानी अब उसको विभाजित नहीं किया जा सकता है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है कि नवेती सूत्र है, नवेती सूत्र है। अब ध्यान से देखिएगा, न वेती, न वेती, न वेती विभाषा बताया था ना। न वेती विभाषा का मतलब क्या है, न वा इति। इसमें क्या होती है, इसमें साथियों विभाषा संज्ञा हो जाती है। क्या होती है, विभाषा संज्ञा होती है। सिर्फ दो वर्णों में, ना और वा, यानी ना किसको कहता है, नकारात्मकता को बताता है। किसको, नकारात्मक को बताएगा। वा किसको बताएगा, विकल्पात्मक को बताता है। किसको बताता है, विकल्पात्मक को बताएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, विभाषा संज्ञा हो जाएगी। क्या होगी, विभाषा संज्ञा हो जाएगी। अगर कभी आपसे पूछा जाए, कभी आपसे पूछा जाए कि विभाषा संज्ञा का सूत्र क्या होगा, तो आप क्या कहोगे, न वेति विभाषा। क्या कहोगे, न वेति विभाषा। ठीक है, आगे देखिएगा, अगला प्रश्न कहता है संयोग संज्ञा सूत्र है। संयोग संज्ञा, संयोग किसे कहते हो, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। संयोग है ना, संयोग, संयोग क्या होता है, संयोग कहते हो मिलने को या जोड़ने को। किसको कहते हो, मिलने को या जोड़ने को। अब यहाँ पर मिलेगा और जुड़ेगा क्या, तो आना चिचा किसी में पढ़ाया नहीं पढ़ाया। क्या साथियों संयोग गुरु पढ़ाया नहीं पढ़ाया। हलो अनंतरा संयोगा, यानी कहने का मतलब क्या है, अब देखिएगा संयोग संज्ञा का सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है साथियों हलो अनंतरा, अनंतरा संयोगा, संयोगा। कहने का मतलब क्या है कि जो अंतिम हल होता है, क्या कहता है, अंतिम हल होता है, सॉरी सॉरी सॉरी, हलो अनंतरा, यानी दो वर्णों के बीच में, जब दो वर्णों के बीच में, दो वर्णों के बीच में कोई भी आपका, कोई भी इनके बीच में जब संयोग कराया जाता है तो उसमें संयोग संज्ञा होती है। यानी दो हलों के जोड़ने को क्या कहते हो? संयोग कहते हो। क्या कहते? देखिए गेट पे कौन है, क्या होता है वो साथियों? संयोग संज्ञा होती है। क्या होती है? संयोग संज्ञा होती है। ठीक है, क्या होता है? संयोग संज्ञा होती है। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर हमने आपसे क्या कहा? दो हल, हल किसे कहते हैं? व्यंजन कहते हैं। यहाँ भी व्यंजन होगा और साथियों क्या होगा? यहाँ भी व्यंजन होगा। जब हम इनको मिलाएंगे तो क्या होगा? संयोग संज्ञा हो जाएगी। क्या होगी? संयोग संज्ञा हो जाएगी। तो हमेशा याद रखिए, दो व्यंजन वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? संयोग संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? संयोग संज्ञा कहते हैं। चलिए आगे देखिएगा, प्रश्न आज ज्यादा है। लिखा है सुप प्रत्याहार में कितने प्रत्यय होते हैं? सुप प्रत्याहार में देखिए, सुप से याद रखिए साथियों, सुप किससे संबंधित है? शब्द से संबंधित है। सुप प्रत्याहार किसमें जोड़े जाते हैं? शब्दों, शब्द जो होते हैं ना आपके, आप शब्द रूप याद करते हो ना, शब्द रूप, तो साथियों किसमें होते हैं? शब्दों में जुड़े जो प्रत्यय होते हैं, प्रत्याहार होते हैं, शब्द में जुड़े प्रत्याहार जो होते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं? सुप प्रत्याहार कहलाते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? तो इनकी संख्या होती है 21। कितनी होती है? 21। देखिएगा, आप विभक्ति जब पढ़ते हो तो विभक्ति कितनी आती है? 7 विभक्ति आती है ना, <coughs> आती है ना। और एक विभक्ति है प्रथम, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तीन होते हैं ना। तो याद रखिएगा कितनी होती है? 21 होती है। कितनी होती है? 21 होती है। कितनी होती है? 21 होती है। तो याद रखिएगा कि सुप क्या है? सुप प्रत्याहार शब्दों में जोड़े जाते हैं, यानी इनसे क्या बनते हैं? इनसे ही साथियों शब्द रूप बनते हैं, शब्द रूप बनते हैं। ठीक है, जैसे हमने आपको बताया राम है, राम से क्या बना? रामस्य बना। तो जो आप यश से जोड़े हो ना, यश से जोड़े हो, ये क्या है? ये भी एक प्रत्याहार है। क्या है? एक तरह का प्रत्याहार है। तो साथियों कितने होते हैं आपके? 21 होते हैं। कितने होते हैं? 21 होते हैं। ठीक है, 21 होते हैं। राइट विकल्प आपका क्या जाएगा? बी जाएगा। याद रखिए किसमें जुड़े होते हैं? शब्दों में जुड़े होते हैं। कितने होते हैं? तो 7 विभक्ति हैं। 7 क्या है? विभक्ति हैं, 7 विभक्ति हैं। और एक विभक्ति में कितने वचन होते हैं? 3 वचन होते हैं। तो 7 तिया 21 हो जाएंगे।
अगला प्रश्न कहता है, तिंग प्रत्याहार में कितने प्रत्यय होते हैं? कितने प्रत्यय होते हैं? तिंग प्रत्याहार में कितने प्रत्यय होते हैं? तो ध्यान दीजिएगा साथियों, एक होता है, एक धातु होती है, किसमें जोड़े जाते हैं? सबसे पहले तिंग प्रत्यय किसमें जोड़े जाते हैं? धातु में जोड़े जाते हैं। किसमें जोड़े जाते हैं? धातु में जोड़े जाते हैं। धातु मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, एक तो होती है आपकी परस्मैपदी और दूसरी होती है आत्मेनपदी। क्या होती है? आत्मेनपदी। ठीक है, तो जैसे आप करते हो ना, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, ठीक है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो देखिए कितने हो जाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यानी परस्मैपदी में नौ हो गए। ठीक वैसे ही आत्मेनपदी में होंगे, क्या हो गए? इसमें भी प्रथम पुरुष होगा, इसमें भी मध्यम पुरुष होगा, इसमें भी उत्तम पुरुष होगा, इसमें भी एक वचन होगा, इसमें द्विवचन होगा और इसमें बहुवचन होगा। ठीक है, इसमें क्या होगा? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यानी इसमें भी नौ होंगे। तो साथियों टोटल कितने हो जाएंगे? नौ परस्मैपदी में हो गए, नौ आत्मेनपदी में हो गए। टोटल संख्या कितनी हो जाएगी? टोटल संख्या हो जाएगी अठारह। कितनी हो जाएगी? अठारह हो जाएगी। जो चीजें गलत हो रही हैं उनको सही कर लीजिए, उनको गलत नहीं होने देना है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कहता है हल प्रत्याहार में कितने वर्ण होते हैं? कहता है हल प्रत्याहार में कितने वर्ण होते हैं? तो देखिएगा हल प्रत्याहार शुरू से कहाँ से होता है? शुरू होता है हा से। कहाँ से होता है? हा से होता है, यानी पहला वो सूत्र होता है है वरट। ठीक है, यहाँ से शुरू हुआ, ये है पांचवा सूत्र। ठीक है, और खत्म कितने पे होता है? चौदहवें सूत्र पे खत्म होता है, वहां पर भी साथियों आता है हल। ठीक है, तो अगर हम इनको टोटल करेंगे तो टोटल कितने होते हैं? चौंतीस वर्ण होते हैं। कितने होते हैं? चौंतीस वर्ण होते हैं। लेकिन हा वर्ण साथियों दो बार आता है। हा वर्ण कितनी बार आता है? दो बार आता है। लेकिन हम इनको काउंट कितनी बार करते हैं, गिनते कितनी बार है? एक बार गिनते हैं। अतः साथियों वर्णों की संख्या कितनी होती है? तैतीस होती है। वी विकल्प आपका राइट जाएगा, वी विकल्प आपका राइट चला जाएगा। ठीक है, तैतीस हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है हल प्रत्याहार में हा वर्ण कितनी बार आया? तो आप क्या कहोगे, क्योंकि ये भी पूछ सकता है किन किन प्रत्याहारों में आता है। तो याद रखिएगा, पहला तो साथियों पांचवा माहेश्वर सूत्र है। कौन सा है? पांचवा माहेश्वर सूत्र है। कौन सा है?
है वरट। कौन सा है? है वरट है, पांचवा है, इसमें भी एक बार हा आया है। दूसरा साथियों, चौदहवा माहेश्वर सूत्र है, अंतिम माहेश्वर सूत्र किसे कहते हैं? हल है। क्या है? हल है। हल कौन सा है? चौदहवा माहेश्वर सूत्र है, है ना। तो इसमें भी क्या आया है? हा आया है। तो हा टोटल कितनी बार आता है? दो बार आता है। कितनी बार आता है? दो बार आता है। तो राइट विकल्प आपका क्या जाएगा? ए विकल्प चला जाएगा, ए विकल्प चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए, अगर कभी पूछा जाए गिना कितनी बार जाता है, अगर पूछा जाए गिना कितनी बार गया है हमारी वर्णमाला में, तो गिना कितनी बार गया है? सिर्फ और सिर्फ एक बार। गिना एक बार। आता कितनी बार है? दो बार आता है, दो बार आता है, लेकिन गिना एक बार जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कंठ से उच्चारित ध्वनियां। अरे भाई कंठ से उच्चारित ध्वनियां, तो याद रखिएगा कंठ से का, चा, टा, ता, पा, ठीक है, आ, ई, री, ला, उ, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या कर दें, के टी एम डी ओ, बस। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या मिल गया, के फॉर कंठ पूछा है ना, और यहाँ पर हमको आ मिल गया, यही हम टिक लगा दें। वरना देखिएगा हम आपको और भी चीजें बताते हैं, जैसे इसको डैश करिए, या, रा, ला, वा, ठीक है। हाँ यहाँ पर लिख दीजिए शा, खा, सा, ठीक है, इसको डैश लगा दीजिए। तो अगर सा की बात करें, सा कहाँ से बोला जाता है? आया नहीं। माँ हमेशा नाक से बोला जाएगा, ता हमेशा कहाँ से बोला जाएगा? दंत से बोला जाएगा। ला बच्चा कहाँ से बोला जाएगा? दंत से बोला जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और हाँ, इसका एक सूत्र भी है, कंठ का सूत्र याद रखना, अगर कभी पूछा जाए कंठ से उच्चारित ध्वनियों का सूत्र आकुहा विसर्जनिया, क्या कहोगे? आकुहा विसर्जनिया। अब भाई कहाँ से बोला जाता है? कंठा, कंठा, ठीक है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न कहता है अधोलिखितेषु वृद्धि संज्ञक वर्ण नास्ति। अधो नीचे, लिखितेषु लिखे हुए, नीचे लिखे हुए वृद्धि संज्ञक वर्ण नहीं है। तो वृद्धि संज्ञा का सूत्र क्या है? जल्दी से कमेंट करिएगा, वृद्धि संज्ञा का सूत्र क्या है? तो आप क्या कहोगे? वृद्धि संज्ञा का सूत्र है वृद्धि रा दच, ठीक है। जो रा है वो विसर्ग है, यानी क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा वृद्धि, ये क्या हो जाएगा? आत हो जाएगा, और क्या हो जाएगा? एच हो जाएगा। एच प्रत्याहार को देख लीजिए, पहला प्रत्याहार है आई उड़, दूसरा प्रत्याहार कौन सा है? रीलक।
तीसरा प्रत्याहार बच्चा कौन सा है? ए ओंग है, ठीक है। चौथा प्रत्याहार कौन सा है? ए औच है। क्या है? ए औच है। तो ए औच का मतलब, एच का मतलब है ए और औ। क्या है? ए और औ, ठीक है। आत का मतलब क्या है? आत का मतलब है आ, यानी वृद्धि संज्ञक वर्ण है कितने? तीन है, आ है, ए और औ है। यानी अगर बात करें बड़े आ है, अगर बात करें ए है, औ है, क्या नहीं है? सी नहीं होगा, सी नहीं होगा, सी नहीं होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, बस यही चीजें आपको सुबह संभालनी है, बाकी तो सब है ही। आगे देखिएगा अगला, अगर आप में से किसी को भी सुपर टेट के नोट्स चाहिए तो इस नंबर पे संपर्क करें eight eight five eight five two five seven five eight पे। आगे देखिएगा, अगला कहता है Sanskrit व्याकरण के अनुसार हल का वर्ण है। Sanskrit व्याकरण के अनुसार हल का अर्थ क्या है, ये बताना है आपको। तो स्वर तो नहीं होता है क्योंकि स्वर को कहा जाता है अच, ठीक है। व्यंजन को क्या कहते हैं? हल कहते हैं। अनुनासिक को क्या कहते हैं? अनुनासिक को पंचम वर्ण कहा जाता है, पंचम वर्ण कहा जाता है। यानी अगर बात करें तो यम कहा जाता है, ठीक है। अनुस्वार को क्या कहते हैं? अंग कहते हैं। तो राइट विकल्प क्या जाएगा? वी विकल्प साथियों, और राइट चला जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है पाणिनि ने किस विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण की थी? आप में से बताना है कि पाणिनि, पाणिनि को क्या माना जाता है? Sanskrit व्याकरण का, यानी व्याकरण का आधार माना जाता है। व्याकरण के रचयिता, व्याकरण को लिखने वाले कौन माने जाते हैं या व्याकरण के जनक कौन माने जाते हैं? पाणिनि माने जाते हैं और इनकी पुस्तक अष्टाध्यायी मानी जाती है। अब यहाँ पर कहा गया कि पाणिनि ने किस विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है? पाणिनि ने किस विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है? तो साथियों याद रखिएगा, तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त की है। कहाँ से? तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त की है, जो आजकल भारत के बाहर पड़ता है। आजकल ये क्षेत्र साथियों भारत से बाहर है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है पा और फा को कहा जाता है, यानी पा और फा को पहला है पा और फा, दूसरा है जिह्वामूली, उपधमानी या यम वर्ण। यम वर्ण कहा जाता है का खा गा घा को। यही चार वर्ण हैं जिनको यम कहा जाता है। जिह्वामूली का खा होते हैं। अब उपधमानी और पाफा बचे, तो राइट विकल्प क्या जाएगा? उपधमानी जाएगा। ये साथियों क्या कहे जाते हैं? ये अर्ध विसर्ग भी कहे जाते हैं। कैसे? पा और फा दिया हो, है ना, इनके आगे ये लगा है तो ये क्या कहलाते हैं? उपधमानी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? उपधमानी कहलाते हैं पाफा। तो राइट विकल्प क्या हो जाएगा आपका? सी विकल्प राइट जाएगा। क्या जाएगा? सी विकल्प आपका राइट चला जाएगा। अगला प्रश्न, कहता है, यदि उपसर्ग क्रिया में युक्त हो तो उसे क्या कहते हैं? यानी जो उपसर्ग होता है, अगर साथियों उपसर्ग के साथ क्रिया जोड़ दी जाए, उपसर्ग के साथ क्रिया जोड़ दी जाए तो क्या बनता है? तो क्या बनता है? पहला संज्ञा बनती है, परिभाषा बनती है, गति बनता है या अधिकार बनता है। तो अधिकार की Sanskrit में बात नहीं है, गति की भी नहीं है। अब यहाँ पर परिभाषा नहीं है, क्या है? संज्ञा। इसका सूत्र है उपसर्गा क्रिया योगे। क्या कहा जाता है? उपसर्गा क्रिया योगे कहा जाता है। उपसर्ग का क्रिया के साथ मिलना ही क्या कहलाता है? उपसर्ग संज्ञा कहलाता है। क्या कहलाता है? उपसर्ग संज्ञा कहलाता है। तो यहाँ पर पहला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, पहला विकल्प आपका सही होगा। आगे देखिएगा, कहता है उच्चारण के अनुसार स्वरों के कितने भेद होते हैं? किसके अनुसार? उच्चारण के अनुसार। अगर साथियों पूछा जाए उच्चारण या मात्रा के अनुसार, किसके अनुसार? मात्रा के अनुसार कितने भेद होते हैं तो आप क्या कहोगे? तीन होते हैं। कितने होते हैं? तीन होते हैं। सबसे पहले आपका आएगा ह्रस्व स्वर। क्या आएंगे? ह्रस्व स्वर आएंगे। इनकी साथियों एक मात्रा होती है, जिनमें आते हैं आपके आ, ई, उ, री और रा। ठीक है, इन्हीं को साथियों मूल स्वर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मूल स्वर भी कहा जाता है। ठीक है, दूसरे आते हैं आपके दीर्घ स्वर। क्या आते हैं? दीर्घ स्वर, जिसमें क्या आता है? ए आता है, ऐ आता है, ओ आता है और औ आता है। ठीक है, तीसरे है आपके आते हैं प्लुत, और इनकी कितनी मात्राएं होती हैं? इनकी साथियों दो मात्राएं होती हैं। तीसरे आते हैं आपके प्लुत स्वर, इनकी कितनी मात्राएं होती हैं? तीन मात्राएं होती हैं, जैसे ओम। ठीक है, तो यहाँ पर क्या जाएगा आपका? राइट विकल्प चला जाएगा डी। राइट विकल्प क्या चला जाएगा? डी चला जाएगा। क्लियर, डी हो जाएगा राइट। राइट विकल्प आपका क्या होगा? डी हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न कहता है पाणिनि के अनुसार बाह्य प्रयत्नों की संख्या है। पाणिनि के अनुसार बाह्य प्रयत्नों की संख्या कितनी है? तो साथियों अगर हम बात करें बाह्य प्रयत्न, बाह्य प्रयत्न है क्या? ये एक प्रयत्न है। ये क्या है? ये प्रयत्न है। प्रयत्न दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका होता है अभ्यंतर प्रयत्न। क्या होता है? अभ्यंतर प्रयत्न। बाह्य प्रयत्न साथियों ग्यारह होते हैं, अभ्यंतर प्रयत्न आपके पांच होते हैं। ठीक है, बाह्य प्रयत्न में याद रखिएगा अघोष, अघोष, श्वास, विवार। इसके लिए एक ट्रिक आपको बताई है, कौन सी? अस, बी, खर। ठीक है, दूसरी देखिए, दूसरी है साथियों, हंसना सास। हंसना सास, यानी हंसना सास क्या है साथियों? पहला है नाद, दूसरा है संवार और तीसरा है सघोष। तीसरा है सघोष, ठीक है। फिर है अल्प प्राण और महाप्राण, अल्प प्राण और महाप्राण, ठीक है। इस ये तो व्यंजन के हैं, ये किसके हैं? ये व्यंजन के हैं। अब तीन स्वरों के हैं, तीन किसके हैं? स्वर के हैं। कौन कौन सा है? पहला है उदात्त, क्या है? उदात्त है। दूसरा क्या है? अनुदात्त है। तीसरा क्या है? स्वरित है। क्या है? स्वरित है। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प राइट जाएगा? सी विकल्प राइट जाएगा। अगला प्रश्न कहता है संध्याक्षर होता है, संध्याक्षर। जब हम इसको अलग अलग करेंगे तो देखिएगा यहाँ पर पूछा गया संध्याक्षर, ठीक है, तो यहाँ पर या है या ई में बदल जाएगा, आ का आ हो जाएगा, यानी इधर तो अक्षर हो गया और धा में अगर ई लगा दोगे तो क्या हो जाएगा? संधि अक्षर के विषय में पूछ रहा पूछ रहा है ऐसे कौन से अक्षर हैं जिनमें संधि हुई है, जिनमें मेल हुआ है। तो देखिएगा काखा गागा है, ये तो साथियों व्यंजन है, ये क्या है? व्यंजन है और ये नहीं होगा। दूसरा है आ आ आ नहीं है, ई नहीं है तो ये भी नहीं होगा। का पा चा छा ये भी नहीं होंगे, ये हमारे होंगे। कैसे देखिएगा, ए कैसे बना है? आ प्लस ई से, ठीक है। आई कैसे बना है? आ प्लस ए से। ओ कैसे बना है? आ प्लस उ से, ठीक है। और साथियों अगर हम बात करें औ की, औ कैसे बना है? तो आ प्लस ओ से, आ प्लस ओ से। तो राइट विकल्प क्या चला जाएगा? सी चला जाएगा। अगला प्रश्न कहता है अष्टाध्यायी का दूसरा नाम क्या है? कहता है अष्टाध्यायी। साथियों अगर अष्टाध्यायी की बात करें, अष्टाध्यायी में कितने अध्याय हैं? आठ अध्याय हैं। और इसको लिखा किसने है? इसको साथियों लिखा है पाणिनि जी ने। व्याकरण की पहली पुस्तक थी। इसी अष्टाध्यायी को क्या कहा जाता है? शब्दानुशासन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शब्दानुशासन कहा जाता है। डी विकल्प आपका राइट होगा, डी विकल्प आपका राइट हो जाएगा। आपको याद रखना है कि लास्ट में आपको बताना है कि प्रश्नों की श्रृंखला कैसी थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे देखिएगा, कहता है व्यंजन वर्ण की सही मात्रा है। तो सबसे पहला है एक मात्रा। एक मात्रा होता है ह्रस्व स्वर का। किसका? ह्रस्व स्वर का। द्वि मात्रा किसकी होती है? दीर्घ स्वर की।
दीर्घ स्वर की। त्रिमात्रा किसकी होती है? प्लुत की। किसकी होती है? प्लुत स्वर की होती है। अगर हम बात करें अर्धमात्रिका किसकी होती है? व्यंजन वर्ण की होती है। किसकी होती है? व्यंजन वर्ण की होती है। डी विकल्प आपका राइट रहेगा, डी विकल्प आपका सही चला जाएगा। अगला प्रश्न कहता है लघु सिद्धांत कौमुदी केन कृतः? लघु सिद्धांत कौमुदी केन कृता? पाणिनि ने क्या लिखा? अष्टाध्यायी लिखा। क्या लिखा? अष्टाध्यायी लिखा। ठीक है। भट्टोजी दीक्षित ने क्या लिखा? सिद्धांत कौमुदी। क्या लिखा? सिद्धांत कौमुदी लिखा। ठीक है। पतंजलिना ने क्या लिखा? महाभाष्य लिखा। क्या लिखा? महाभाष्य लिखा। वरदराज ने क्या लिखा? वरदराजे ने लिखा है लघु सिद्धांत कौमुदी। क्या लिखा है? लघु सिद्धांत कौमुदी लिखा है। ठीक है, तो यहाँ पर राइट विकल्प आपका क्या जाएगा? वरद राजेन चला जाएगा। क्या जाएगा? वरद राजेन चला जाएगा, वरद राजेन। ठीक है, वरद राजेन। आगे देखिएगा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है परहा सन्निकर्षा अस्ति, यानी परा, परा क्या कहते हैं? परहा सन्निकर्षः, सन्निकर्षः, सन्निकर्षा अस्ति, है ना, डॉट डॉट है अस्ति। अब परा मतलब क्या होते हैं? बाद वाले, बाद वाले। ठीक है, सन्निकर्षा मतलब आपका बहुत पास आना, बहुत पास आना। ठीक है, तो जो बाद वाले होते हैं वो बहुत पास आ जाते हैं, ये करना क्या कहलाता है? तो याद रखिए ये करना क्या कहलाता है? संहिता कहलाता है। और संहिता को ही हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। सन्निकर्षा को ही क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? संधि कहते हैं। तो अगर पूछा जाए पर सन्निकर्षा तो हम क्या कहेंगे? संहिता। परा सन्निकर्षा संहिता। बाद वाले अत्यंत पास में आ जाते हैं, संधि क्या कहलाते हैं? संधि कहलाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है Sanskrit व्याकरण में मूल स्वरों की संख्या कितनी है? भाई यहाँ पर क्या कहा गया? मूल स्वर कहा गया, तो स्वरों के कितने हैं? याद रखिएगा, अगर साथियों पूछा जाए स्वर के सूत्र कितने हैं, तो स्वर के सूत्र कितने हैं? चार है। कौन कौन से? आई उड़, इसकी संज्ञा हो जाएगी, री लक, ठीक है, तीसरा आई उड़ री लक, ए ओंग, ठीक है? चौथा क्या है? ऐ औच ऐ औच, ठीक है? अब इसमें जो ये वाले दो हैं, इनको क्या कहा जाता है? इनको साथियों कहा जाता है ह्रस्व स्वर, और इन्हीं को कहा जाता है मूल स्वर, ना? और ये जो है, ये आपके क्या है? ये आपके स्वर है। इनमें जो नीचे वाले हैं वो दीर्घ हैं। कैसे हैं? दीर्घ हैं। तो यहाँ पर पूछा जाए मूल स्वरों की संख्या कितनी है, तो पाँच है। कौन सी? आ, ई, उ, री और ल, ठीक है? कितनी है साथियों? पाँच हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? पाँच हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है माहेश्वर सूत्रों में चौथा सूत्र है। तो देखिएगा फिर से हम लिखे देते हैं। पहला है आयुड़, पहला, दूसरा है साथियों री लक, दूसरा हो जाएगा। तीसरा है ए ओंग, तीसरा हो जाएगा। चौथा क्या है? ए औ च। तो चौथा क्या है? चौथा हो जाएगा आपका ए औच, राइट हो जाएगा। पांचवा है हैबरट, चौदहवा है हल, ठीक है। यहाँ पर आपका बारहवा, बारहवा है खप छठत चटतब कपया, फिर ये है बारह, ये है क प य, कपय तेरह हो जाएगा। श ख स र, ये आपका ये ग्यारह है, ये ग्यारह हो जाएगा, ये बारह होगा, ये आपका तेरह होगा और हल जो है वो आपका चौदह हो जाएगा, ठीक है। ये ग्यारह है, ये यहाँ पर संख्या, यहाँ पर संख्या ग्यारह होगी और यहाँ पर संख्या हो जाएगी आपकी बारह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे और अंतिम प्रश्न कहता है निष्ठा संज्ञा किन सूत्रों में होती है? तो सबसे पहला है तव्य तव्यत। तव्य तव्य, तव्य तव्यत क्या होता है? अनियर में होता है। यहाँ पर होता है अनी अनियर नहीं होता है। अक्त अक्तवतु, अक्त अक्तवतु निष्ठा, अक्त अक्तवतु निष्ठा। सत्र और सानच की सत संज्ञा होती है। क्या होता है? सत संज्ञा होती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट विकल्प हो जाएगा सी। अगर पूछा जाए कि अक्त अक्तवतु की कौन सी संज्ञा होती है, तो साथियों यहाँ पर हो जाती है निष्ठा संज्ञा। क्या हो जाती है? निष्ठा संज्ञा हो जाती है। क्लियर? चलिए, तो आज के लिए साथियों यही प्रश्न थे। प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं तक थी। मिलते हैं कल फिर से इसी समय इसी चैनल पर एक और नई क्लास के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।